Hello friends, welcome back to our channel. पहले इसकी आप आवाज़ सुनिए, कितना क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बना हुआ है हमारा ये bread roll. इसकी रेसिपी बिल्कुल इजी है और इसके अंदर के आलू को हमने बिना फ्राई किए हुए बनाया है, लेकिन इसमें कुछ स्पेशल मसाले डाले हुए हैं, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। इसका स्वाद बिल्कुल लाजवाब है, आपने कभी नहीं खाया होगा। आइए देखते हैं हम इसकी रेसिपी। इसके लिए हमने लगभग 400 ग्राम आलूओं को उबाल कर छील लिया है। अब इन सब आलूओं को हम अच्छे से मैश कर लेंगे। इसके बाद में हम कटी हुई हरी मिर्ची ऐड कर रहे हैं, साथ ही हम हरी धनिया भी ऐड कर देंगे। इन दोनों चीज़ों की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं, जितना तीखा आप खाते हो। और ये है इसका स्पेशल मसाला। इसके इंग्रेडिएंट मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगी। और स्वाद अनुसार हमने इसमें नमक ऐड किया हुआ है, साथ में पिसी हुई खटाई यानी कि अमचूर पाउडर ऐड किया है एक बड़ी चम्मच। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो हमने इसमें स्पेशल मसाला डाला हुआ है उसी से इसका पूरा स्वाद है। आलूओं की स्टफिंग तैयार है। एक कढ़ाई में हमने रिफाइंड तेल गर्म होने के लिए रख दिया है, क्योंकि हम इसे डीप फ्राई करेंगे इसलिए। और अब हम इस मसाले में से छोटे छोटे बॉल टाइप के बना लेंगे। इतने आलू के मसाले से लगभग 20 बॉल बनकर तैयार हो जाएंगे, यानी कि 20 bread roll हमारे तैयार हो जाएंगे। बॉल का साइज़ हमें बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, क्योंकि इसके ऊपर से जब हम ब्रेड कवर करेंगे तो ये खुद ही बड़े हो जाएंगे। लगभग हमारी इससे 10 बॉल बनकर अभी तैयार हो चुकी हैं, बाकी हम बाद में बनाएंगे। इसके लिए हमने ब्रेड ले लिए हैं। आप ब्रेड किसी भी साइज़ के ले सकते हैं, वैसे मीडियम साइज़ के ब्रेड इसके लिए परफेक्ट रहते हैं। अब हम इस ब्रेड के ऊपर से हल्का हल्का सा पानी स्प्रेड करेंगे। पानियों को हमें उंगली से ही लगाना है, क्योंकि इससे आपको क्वांटिटी का पता चलेगा। और ब्रेड बहुत ज़्यादा गीले भी नहीं होने चाहिए। और इसके किनारों को भी हम हल्का हल्का सा गीला कर देंगे और इस तरीके से इसे पैक कर लेंगे दबाते हुए। अगर ये सही से बंद ना हो तो आप इसमें हल्का सा पानी और लगा सकते हैं। इसे आप ओवल शेप में या गोल शेप में किसी भी तरीके से बना सकते हैं। सेम इसी तरीके से हम दूसरा bread roll आपको बनाकर दिखा रहे हैं। इसके किनारों पर भी हमें पानी लगाना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। इस bread roll की रेसिपी मुझे मेरी सासू माँ ने दी है। हम फ्राई करके आलू बनाते थे, वो एक अलग ही रेसिपी थी, लेकिन इसका बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है। इस रेसिपी में हमें आलू को फ्राई भी नहीं करना पड़ता है और बहुत जल्दी ये बन जाती है रेसिपी। इसके आप इस तरीके से हल्के हल्के से किनारे अगर डुबो लेंगे पानी में तो वो बहुत ही परफेक्ट तरीके से बन जाएंगे। लीजिए, इसी तरीके से हमने लगभग सारे bread roll बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। इसे हमें हाई फ्लेम पर ही तलना है और तेल तेज़ गर्म होना चाहिए। इसे पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। जैसे हम इसे डालेंगे लगभग 15-20 सेकंड में हम इसे फ्राई करके निकाल लेंगे, क्योंकि हमने इसमें उबले हुए आलू का यूज़ किया हुआ है और ब्रेड पहले से ही पके हुए रहते हैं, इसलिए हमें इसे जल्दी से फ्राई कर कर निकाल लेना है। इसका कलर लगभग 15 से 20 सेकंड में चेंज होने लगेगा और जैसे ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर के दिखाई देने लगे इस तरीके से, तो हम इसे बाहर निकाल लेंगे कढ़ैया से।
आलूओं में जो हमने स्पेशल मसाला यूज़ किया है, उसके लिए हमें चाहिए डेढ़ बड़ी चम्मच खड़ी धनिया, एक बड़ी चम्मच सौंफ, आधा बड़ी चम्मच जीरा, तीन से चार लाल खड़ी मिर्ची। इन सब चीज़ों को हमने भून कर पीस लिया है। वीडियो के एंड में समोसे की रेसिपी आएगी, आप उसमें मसाला बनाने का तरीका देख सकते हैं। देखिए हमारे गर्मा गर्म bread roll तैयार हैं और ये बिल्कुल क्रिस्पी बने हुए हैं बाहर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट हैं। खाने में इसका टेस्ट एकदम लाजवाब है। इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, इसलिए आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपने कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।